जय हिंद साथियों, आज हमारी अंतिम क्लास है Age relation वाली और अब तक टोटल हमने 50 क्वेश्चन कर लिए हैं। आज इक्यावनवे क्वेश्चन से शुरुआत करेंगे और मोस्टली जितने टाइप के प्रश्न होते हैं एक एक करके हम सारे प्रश्न देख रहे हैं। अभी जो हमारे जो टाइप हमारा चल रहा है वो गुना वाले सवाल चल रहे हैं। तो आज का पहला सवाल है, अन्ना रीता से पांच गुना बड़ी है। हमने आपको बताया है कि अगर ये गुना वाले सवाल जो हैं इसमें हम पहला काम हमारे रहता है कि इसको हम रेशियो में कन्वर्ट करें। अन्ना रीता से पांच गुना बड़ी है तो रीता को हमने एक मान लिया तो अन्ना कितनी हो जाएगी पांच। ये इनका अनुपात में आ गया। अब अनुपात को हटाएंगे तो क्या कर लेंगे, इसको फाइव एक्स लिख लेंगे और इसको वन एक्स लिख लेंगे। दो वर्ष में अन्ना रीता से तीन गुनी बड़ी हो जाएगी, यानी दो वर्षों में अगर दोनों की आयु में हम दो दो वर्ष जोड़ दें, कितना दो दो वर्ष अगर हम जोड़ दें दोनों की आयु में तो ये कितने बड़ी हो जाएगी, तीन गुना बड़ी हो जाएगी। यानी अन्ना तीन गुना बड़ी हो जाएगी तो तीन अनुपात एक हो गया, यानी तीन बटे एक लिख लिया। इसको तिरछी मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ जाएगा, ये ऐसे का ऐसे ही रह जाएगा फाइव एक्स प्लस टू, क्योंकि एक से गुणा कर रहे हैं। और ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री एक्स प्लस तीन दूनी छह। एक्स एक्स की वैल्यू एक तरफ कर ली तो पांच एक्स में से तीन एक्स किया तो दो एक्स बचा, और इधर आके माइनस में हो जाएगा तो चार हो जाएगा। दो से इसको चार को डिवाइड कर दिया, एक्स बराबर कितना आ गया, दो आ गया। पूछा है सात वर्ष में अन्ना की आयु कितनी हो जाएगी, सात वर्ष में अन्ना की आयु कितनी हो जाएगी। अभी अन्ना की आयु कितनी है, फाइव एक्स है, तो पहले तो प्रेजेंट आयु निकाल लेते हैं, कितनी हो जाएगी, पांच इंटू टू यानी दस वर्ष। अभी प्रेजेंट में दस है, सात वर्षों में पूछ रहा है तो दस और सात सत्रह वर्ष की हो जाएगी। ऑप्शन कौन सा वाला मिल रहा है, ऑप्शन ए, पहला ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट, दो साल पहले एक आदमी आयु में अपने पुत्र से छह गुना बड़ा था, यानी अपने पुत्र की बात चल रही है तो फादर और सन की बात चल रही है। छह गुना बड़ा था कब, दो साल पहले, तो ये सिक्स एक्स हो गया और ये वन एक्स हो गया। कितने साल पहले की बात चल रही है, दो साल पहले, तो ये टू इयर्स पहले की बात चल रही है, दो साल पहले। और अगर प्रेजेंट के बारे में बात करें तो दो साल पहले तो वर्तमान में लाने के लिए हमने इनमें दो दो ऐड कर दिया। अभी कह रहे हैं अठारह वर्षों में वह अपने पुत्र की आयु से दो गुना हो जाएगा, तो प्रेजेंट आयु तो ये हो गई अट्ठारह वर्षों में, तो इसमें अट्ठारह और ऐड कर देंगे दोनों में, अट्ठारह अठारह और ऐड कर दिया तो कितना हो जाएगा, वह अपने पुत्र की आयु से दो गुना हो जाएगा, यानी दो गुना हो जाएगा। अब तिरछी मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये वाली वैल्यू ऐसी की ऐसी रहेगी, कितना हो जाएगा सिक्स एक्स प्लस बीस।
और ये कितना हो जाएगा? टू एक्स और अठारह दो बीस दूनी चालीस। एक्स एक्स की वैल्यू एक तरफ करी तो कितना हो जाएगा? फोर एक्स और ये बीस इधर आके माइनस का हो जाएगा। एक्स का मान कितना आ गया? चार पंजे बीस। पूछा क्या है? उनकी वर्तमान आयु। देखिए वर्तमान आयु क्या है? ये वाली है वर्तमान आयु दोनों की। एक्स की वैल्यू इसमें रख देंगे छह पंजे तीस और दो बत्तीस, और इसमें पांच और दो सात, बत्तीस साल के और सात साल के। अगर इसी प्रश्न को हम ऑप्शन से देखते तो देखिए ऑप्शन से हम किस तरीके से बना सकते थे। देखिए क्या है, दो सालों में एक आदमी आयु में अपने पुत्र से छह गुना बड़ा है, तो दो सालों में कंडीशन अगर हम चेक करें तो दो हमने इसमें से भी घटा दिया, बत्तीस में से दो गया तीस और सात में से दो गया पांच, तो क्या छह गुना दिखाई दे रहा है? अपने पुत्र से छह गुना बड़ा है तो पांच छंग तीस, यानी पहली वाली कंडीशन तो हो गई अप्लाई। अब दूसरी वाली कंडीशन देखें, वही कह रहा है कि अट्ठारह वर्षों में अपने पुत्र की आयु से दो गुना हो जाएगा। अट्ठारह वर्षों का मतलब क्या है, अगर हमने बत्तीस में अठारह जोड़ दिए तो कितना हो गया पचास, और सात में अठारह जोड़ दिए तो कितना हो गया पच्चीस, तो क्या दो गुना दिखाई दे रहा है? हाँ दो गुना दिखाई दे रहा है, तो कंडीशन अप्लाई हो गई, उत्तर आ गया पहला। तो जिसमें दो करेक्टर दे रखे हो सवाल में और दोनों ही करेक्टर की आयु दे रखी है, तो वो सारे क्वेश्चन ए टू जेड वो आप ऑप्शन से भी बना सकते हैं। तो इस प्रश्न के लिए आंसर क्या था? ऑप्शन ए बत्तीस और सात वर्ष, प्रेजेंट आयु पूछी थी। नेक्स्ट, दस वर्ष पूर्व सुलोचना की मां की आयु सुलोचना से चार गुना थी। कितने वर्ष पूर्व? दस साल पहले कितनी थी? चार गुना थी। सुलोचना की मां की आयु सुलोचना से चार गुना थी, यानी मां बड़ी हो गई, मां तो बड़ी होती है हमेशा। दस वर्ष पश्चात उनकी आयु सुलोचना से दोगुनी होगी। तो पहले तो देखिए इसको हमने क्या कर लिया, इसको हमने अनुपात हटा के फोर एक्स और वन एक्स के रूप में मान लिया। एक्स से पहले अगर हम वन लगाएंगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा है और नहीं लगाएंगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो प्रेजेंट आयु अगर हम देखें यहां पर प्रेजेंट आयु कितनी हो जाएगी, फोर एक्स प्लस दस और एक्स प्लस दस, ये उन दोनों की प्रेजेंट आयु हो गई। और कह रहे हैं दस वर्ष पश्चात उनकी आयु, यानी अगर दस साल बाद के बारे में बात करें तो इन आयु में दस दस अभी और जोड़ना है। फोर एक्स प्लस दस में दस और जोड़ दिया तो बीस हो गया, ऐसे ही एक्स प्लस दस में दस और जोड़ दिया तो एक्स प्लस बीस हो गया। ये दस वर्ष बाद की आयु हो गई। ये कितनी हो जाती है, दो गुनी हो जाती है। तो देखिए अब यहां से इक्वेशन बना लेंगे, एक्स प्लस बीस बराबर दो बटे एक, तिरछी मल्टीप्लाई कर देंगे, ये ऐसे कैसे ही आ जाएगा फोर एक्स प्लस बीस और ये कितना हो जाएगा टू एक्स प्लस चालीस।
ये इधर आके माइनस का हो जाएगा तो फोर एक्स में से टू एक्स आएगा तो टू एक्स बचा, और बीस इधर आके माइनस का हो गया तो बीस बचा। एक्स का मान कितना आ गया? एक्स का मान आ गया दस। प्रश्न में पूछा क्या गया है, आज सुलोचना की आयु क्या है, यानी प्रेजेंट टाइम की आयु पूछी गई है, और सुलोचना की आयु प्रेजेंट टाइम में क्या है, एक्स प्लस दस। तो हमने इसमें दस एक्स का मान रख दिया, दस प्लस दस, यानी प्रेजेंट में सुलोचना की आयु कितनी है, बीस वर्ष है। कमेंट सेक्शन में बताओ उसकी माँ की आयु कितनी होगी, इसका मान निकाल कर दिखाओ। इस प्रश्न के लिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए बीस। नेक्स्ट, श्रीमान एक्स की आयु अपनी पुत्री की वर्तमान आयु से दोगुनी है। यदि पुत्री की वर्तमान आयु बीस वर्ष है, ये कोई मिस्टर एक्स है और ये इनकी पुत्री है, ये दो गुना है तो पुत्री एक हो गई। लेकिन ये कह रहा है यदि पुत्री की वर्तमान आयु बीस वर्ष है, पुत्री की आयु कितनी दे रखी है, बीस साल दे रखी है, तो डेफिनेटली पिता की आयु कितनी हो जाएगी, चालीस साल हो जाएगी। कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो कितने वर्ष पूर्व एक्स की आयु अपनी पुत्री की आयु से तीन गुना होगी? देखिए तीन गुना पूछा है, अगर हम इसमें से दस कम कर दें तो कितने साल लगे, दस साल की, और ये इसमें से अगर दस कम कर दें तो कितने रह गए, तीस साल। और अगर यहां से रेशियो निकाल लेंगे तो तीन गुना आ गया। यही पूछा था, कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ी। यानी कितने साल पहले, दस साल पहले, दस साल पहले तीन गुना आयु रही होगी। ऑप्शन कौन सा वाला मिल जाएगा, सी। और पूछा किसमें गया है, आरआरबी मुंबई में, दो हज़ार चार का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा सवाल। तो बहुत सारे ऐसे सवाल भी आते हैं जहां पे हमें कहते हैं बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, एक पिता अपने पुत्र की आयु से दोगुनी आयु का है, यानी अगर पिता को हमने टू मान लिया तो पुत्र कितना हो गया, एक हो गया। एक्स के रूप में हमने इनको लिख लिया, दो गुना बड़ा हो गया। आगे करें बीस वर्ष पूर्व पिता की आयु पुत्र की आयु से बारह गुना थी। देखिए बीस वर्ष पूर्व, बीस साल पहले, तो दोनों की आयु क्या क्या रही होगी, टू एक्स माइनस बीस और ये एक्स माइनस बीस। तो बीस साल पहले पिता जो था वो कितने गुना था, बारह गुना था, तो बारह बटे एक कर दिया। यहां से तिरछी मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ जाएगा, एक की मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो ये तो वैल्यू ऐसी की ऐसी रहेगी, टू एक्स माइनस बीस हो गया, और इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह एक्स माइनस कितना हो जाएगा, बारह ढाई बारह दूनी चौबीस, दो सौ चालीस हो गया। ये टू एक्स इधर आके कितना हो जाएगा, ये बारह एक्स, टू एक्स नहीं बारह एक्स इधर आके माइनस का हो जाएगा, माइनस का टेन एक्स बचेगा, और ये माइनस का ट्वेंटी इधर आके प्लस का हो जाएगा, माइनस का दो सौ बीस बचेगा। जीरो से जीरो गया, एक्स का मान कितना आ गया, बाईस आ गया।
पूछा क्या गया, पिता की वर्तमान आयु कितनी है? पिता की आयु हमने कितनी मानी है, ये टू एक्स, तो एक्स का मान यहाँ पे रख दिया तो कितना हो जाएगा, बाईस दूनी चवालीस, यानी पिता की आयु कितनी हो जाएगी, फोर्टी फोर ईयर। पिता कितने साल का है, चवालीस साल का है। अगर इस तरीके के सवालों में स्पेशल कंडीशन के अगर दो, दोनों करेक्टर, यानी जितने करेक्टर दे रखे हैं, पिता दे रखा है, पुत्र दे रखा है, दोनों की आयु अगर ऑप्शन में दे रखी है, तब आपको ये सब कुछ भी ऐसे करने की जरूरत नहीं है, सीधे सीधे ऑप्शन से आप बना लेंगे। नेक्स्ट, एक पिता की आयु पुत्र की आयु से तीस गुनी है, यानी फादर और सन, अगर सन एक, तीस गुनी का मतलब तीस, इसको एक्स मान लिया और इसको थी, इसको भी एक्स कर दिया। अट्ठारह वर्ष के बाद कितने, अट्ठारह वर्ष के बाद, अगर अट्ठारह वर्ष के बाद देखें तो आयु दोनों की कितनी कितनी हो जाएगी, इसकी तीस एक्स प्लस अठारह हो जाएगी और बेटे की कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस अट्ठारह। अट्ठारह वर्ष के बाद उसकी आयु उसके पुत्र से केवल तीन गुनी रह जाएगी। अब ये इक्वेशन बन जाएगी three x plus eighteen divided by x plus अट्ठारह, कितने गुने, तीन गुनी, यानी पिता तीन रह जाएगा, मल्टीप्लाई एक। हम सीधे सीधे यहां से भी इक्वेशन बना सकते हैं, लेकिन हमने आपको जो अनुपात वाले सवाल कराए हैं वहां से एक ही तरीके से ये गुना वाले सवाल और अनुपात वाले सवाल दोनों हो जाते हैं। नहीं तो हम क्या काम करते कि इसमें इक्वेशन करके तीन गुना है तो छोटे वाले में तीन से मल्टीप्लाई करके और कैलकुलेशन हो जाएगी। ये कितना हो जाएगा, तीस एक्स प्लस अठारह, और ये कितना है, थ्री एक्स प्लस अठारह तिया चौवन। इधर आया तो कितना हो गया, सत्ताईस एक्स, और ये चौवन और अठारह कितना हो गया, कितना बचेगा, छत्तीस। देखिए ये तीन से कट जाएगा, तीन नम सत्ताईस, और ये कितने गया बारह, और तीन तिया नौ, और तीन चौक बारह, नौ से भी डायरेक्ट काट सकते थे। कितना हो गया, थ्री एक्स बराबर चार, तो एक्स का मान कितना आ गया, फोर बाई थ्री। अब पूछा क्या गया है, पिता की वर्तमान आयु, पिता की आयु कितनी दे रखी है, तीस एक्स, तो तीस एक्स का जो मान दे रखा है, एक्स का मान यहां रख देंगे तीस इंटू फोर बाई थ्री, और इससे डिवाइड किया कितना आ गया, टेन, दस चौक चालीस, यानी पिता की जो आयु है वर्तमान वो कितनी है, चालीस वर्ष है। ठीक, नेक्स्ट, रीता की शादी छह वर्ष पूर्व हुई थी, आज उसकी उम्र शादी के समय की उम्र की एक बटे चार गुनी है। यदि उसके पुत्र की उम्र उसकी उम्र की एक बटे दस गुना है तो उसके पुत्र की उम्र क्या है। रीता की शादी छह वर्ष पूर्व हुई थी, आज उसकी उम्र शादी के समय की उम्र की एक बटे चार गुना है।
देखिए रीता, आज की उम्र कितनी है उसकी? आज उसकी उम्र शादी के समय की उम्र की, मान लीजिए शादी के समय उसकी उम्र कितनी रही होगी? एक्स वर्ष रही होगी, एक्स वर्ष शादी के समय। तो आज, आज कितनी उम्र हो गई इसकी? क्योंकि छह साल पहले की है तो आज कितनी हो गई? एक्स प्लस छह। आज उसकी उम्र शादी के समय की उम्र की एक सही एक बटे चार गुना है। एक सही एक बटे चार गुना का मतलब क्या होता है? चार एकन चार और एक पांच बटे चार गुना। यानी देखिए आज की उम्र कितनी है? एक्स प्लस छह। शादी के उम्र की कितनी है? पांच बटे चार। तो पांच बटे चार से हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये देखिए चार इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, इधर कितना बचेगा? फोर एक्स, और ये कितना हो जाएगा? फोर एक्स प्लस छह चौक चौबीस, एक सेकंड रुक जाओ, छह चौक चौबीस, एक्स का मान कितना आ गया? ट्वेंटी फोर आ गया, सही। फोर एक्स और ये कितना हो जाएगा? छह चौक चौबीस, एक्स का मान कितना आ गया? ये फोर एक्स आके इधर माइनस में हो जाएगा तो एक्स बचेगा, एक्स का मान कितना आ गया? चौबीस। देखिए आज की आयु उसकी कितनी है? एक्स प्लस छह, यानी चौबीस प्लस छह, ये प्रेजेंट आयु हो गई तीस वर्ष। प्रेजेंट में तीस साल क्या है? यदि उसके पुत्र की उम्र उसकी उम्र की एक बटे दस गुना है, यानी इसका अगर हम एक बटे दस गुना निकाल दें तो कितना पुत्र कितने साल का हो जाएगा? तीन साल का। ऑप्शन ए फर्स्ट, पुत्र की आयु कितनी हो जाएगी? तीन वर्ष। देखिए शादी के समय उसकी उम्र एक्स वर्ष मान ली, आज की उम्र हो गई तो छह वर्ष जोड़ दिया। शादी के समय की उम्र का एक से एक बटे चार था तो पांच बटे चार से हमने इसमें मल्टीप्लाई कर दिया, यहां से एक्स का मान चौबीस आ गया, ये शादी के समय की उम्र आ गई। आज की उम्र के लिए हमने छह साल जोड़ दिया, एक बटे दस गुना है तो गुणा एक बटे दस कर दिया, जिससे कि पुत्र की आयु हमें प्राप्त हो गई। नेक्स्ट, कमला का विवाह छह वर्ष पूर्व हुआ था, आज उसकी उम्र उसके विवाह के समय की उम्र से एक सही एक बटे चार गुना है। उसके पुत्र की आयु उसकी विवाह की एक बटे दस गुना है। पांच वर्ष बाद उसके पुत्र की आयु कितनी होगी? सेम पिछले वाले सवाल की तरह ही है, कुछ भी नहीं है। कमला का विवाह छह वर्ष पूर्व हुआ था, चलिए विवाह के समय उसकी आयु कितनी मान ली हमने, कमला की आयु कितनी मान ली? एक्स वर्ष। तो प्रेजेंट में कितनी हो जाएगी? एक्स प्लस छह। शादी के समय एक से ही एक बटे चार गुना, तो वही एक्स इंटू कितना लिख लेंगे? पांच बटे चार, और इधर एक्स प्लस सिक्स, कितना हो जाएगा? फाइव एक्स बराबर फोर एक्स प्लस छह चौक चौबीस, और एक्स बराबर कितना आ गया? Twenty four.
यानी ये जो है प्रेजेंट आयु अगर हमने यहां पे रख दिया तो 24 और 6 30 वर्ष। यहां तक पिछले सवाल की तरह ही है। अब कह रहे हैं उसके पुत्र की आयु की विवाह की एक बटे दस गुना है, तो इसका हमने एक बटे दस गुना निकाल दिया तो पुत्र की आयु कितनी हो गई? तीन साल। लेकिन साथ में कंडीशन दे दी पांच वर्ष बाद उसके पुत्र की आयु कितनी होगी, तो इसमें हमने पांच और ऐड करना पड़ेगा, तीनों पांच आठ वर्ष, यानी पुत्र जो है कितने साल का हो जाएगा? आठ वर्ष का हो जाएगा। पिछले सवाल की तरह ही था, बस एक इतना सा काम जो है इस प्रश्न में और बढ़ा दिया गया। नेक्स्ट, एक पिता अपने पुत्र से कहता है मेरी उम्र तुम्हारी वर्तमान उम्र के बराबर थी जब तुम पैदा हुए थे। यदि इस समय पिता की उम्र 36 वर्ष है तो पुत्र की आयु पांच वर्ष पहले कितनी होगी? देखिए ये पुत्र की आयु पांच वर्ष पहले की आयु के ऑप्शन दे रखे हैं, कंडीशनल क्वेश्चन बन गया, हो जाएगा। अगर वर्तमान उम्र 18 होगी तभी तो पांच साल पहले 13 रही होगी, वर्तमान कितनी होगी? देखिए कितनी साल की बात कर रहा है, पांच साल की तो बात कर रहा है, तो ये वर्तमान कितनी हो गई 20, ये कितनी हो गई 22 और ये कितनी हो गई 25। ये जो सारे ऑप्शन है ये पांच साल पहले के हैं, क्योंकि सवाल में पूछा गया है पुत्र की आयु पांच वर्ष पहले कितनी थी, तो वर्तमान आयु लिख ली। अब पहला कंडीशन क्या दे रखा है, मेरी उम्र तुम्हारी वर्तमान उम्र के बराबर थी, कब? जब तुम पैदा हुए थे, यानी आज प्रेजेंट टाइम में, ये प्रेजेंट टाइम के ऑप्शन दे रखे हैं, हमने कर लिए। आज पिता की उम्र कितने साल है? 36 साल है, और जब तुम पैदा हुए थे तब मेरी उम्र इतनी थी, यानी 18 में अगर हम 18 जोड़ दें तो पिता कितने साल का बन गया? 36 का। कंडीशन अप्लाई हो गई। यानी मेरे कहने का मतलब यह है इस सवाल में कि देखिए मेरी उम्र तुम्हारी वर्तमान उम्र के बराबर थी, तुम्हारी वर्तमान उम्र कितनी है? 18 है। कब? जब तुम पैदा हुए थे, तो तुम इस समय 18 साल के हो। लेकिन पूछा क्या गया है कि पांच वर्ष पहले, तो 18 में से हमने पांच और घटा दिया, कितना आ गया? 13 वर्ष। तो कंडीशनल क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना, जैसे कहे वैसे बना दिया जाता है, सिंपल सा क्वेश्चन था। अब देखिए मान लीजिए यहां पर हम क्या काम करते, और ऑप्शन की हमें जरूरत ही नहीं पड़ी, पहला वाला ऑप्शन ही मिल गया। अब हम इसमें से क्या काम करते कि अगर 36 वर्ष है तो यहां पर दोगुना अगर हम इसको करेंगे तो 18 और जोड़ते हैं तो इसमें 38 हो रहा है, तब भी नहीं बैठ रहा है। 36 है, 18 में 18 जोड़ेंगे तभी 36 आ सकता है। तो कंडीशनल एक ही ऑप्शन पर लग सकता है, सब पे नहीं लगेगा। नेक्स्ट, रमेश सुरेश से तीन गुना बड़ा है, रमेश सुरेश से तीन गुना बड़ा है। दो वर्ष बाद रमेश सुरेश से दो गुना बड़ा हो जाएगा, दो वर्ष बाद, यानी थ्री एक्स प्लस टू और ये एक्स प्लस टू, ये दो वर्ष बाद की आयु हो गई, दो वर्ष बाद की आयु। दो गुना बड़ा हो जाएगा तो इक्वेशन बना देते हैं, X plus two equal to two by one, तिरछी मल्टीप्लाई कर दी, कितना हो जाएगा थ्री एक्स प्लस टू और ये टू एक्स प्लस फोर, इधर आके माइनस में हो जाएगा एक्स बचेगा और इधर आके ये माइनस में हो गया तो चार में से दो गया दो, एक्स का मान कितना आ गया दो आ गया। पूछा क्या है रमेश की वर्तमान आयु, देखिए रमेश की वर्तमान आयु कितनी दे रखी है थ्री एक्स, तो थ्री एक्स का मान यहाँ एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे, तीन दूनी छह वर्ष। रमेश वर्तमान में कितने साल का है, छह साल का है, ऑप्शन सेकंड वन। नेक्स्ट, नरेंद्र की मां की आयु नरेंद्र की आयु की चार गुना थी। देखिए अब यहां पर मैंने आपको क्या बताया था कि जिस भी सवाल में दो करेक्टर दे रखे हैं और दोनों के ही ऑप्शन दे रखे हैं तो आपको ऑप्शन पे ही जाना है। नरेंद्र और उसकी मां चार गुना, सात चौक अट्ठाईस ये भी चार गुना, दस चौक चालीस ये भी चार गुना, पांच चौक बीस ये भी चार गुना और बीस चौक अस्सी ये भी चार गुना, यानी यहां से यहां तक का जो स्टेटमेंट है वो सभी में अप्लाई हो रहा है। आगे कह रहे हैं चार वर्ष पहले उसकी मां की आयु उसकी तत्कालीन आयु से छह गुना थी। अब चार वर्ष पहले, पहला ऑप्शन देखते हैं, सात में से चार घटाया कितना हो गया तीन, और अट्ठाईस में से चार घटाया कितना हो गया चौबीस। कितने गुना आ रही है तीन अट्ठे चौबीस, कितने गुना कह रहा है छह गुना, जबकि कितने गुना आ रही है आठ गुना आ रही है, यानी कंडीशन अप्लाई नहीं हुई। छह गुना कह रहा है तो छह गुना ही आना चाहिए था, अगर आठ गुना कहा होता तो हमें पहला वाला ऑप्शन मिल जाता। दूसरा देखें तो अगर कितना है चार वर्ष पहले तो दस में से चार घटाया छह वर्ष, और चालीस में से चार घटाया तो छत्तीस, कितना हो गया छह छंग छत्तीस, छह गुना, सवाल में कितना दे रखा है छह गुना हो जाएगी, छह गुना थी, चार वर्ष पहले छह गुना थी, बन गई कंडीशन, अप्लाई हो गई, आगे सोचने की जरूरत ही नहीं है। तो कंडीशनल क्वेश्चन है, जिस भी क्वेश्चन में दोनों के दोनों जो भी करेक्टर दे रखे होंगे उनके ऑप्शन की मतलब आयु दे रखी होगी, तब आपको कुछ भी नहीं करना, जैसे वो कहे वो अप्लाई करके देख लें, वही उत्तर बन जाएगा। इसके लिए उत्तर क्या था ऑप्शन बी। नेक्स्ट, किसी परिवार के छह पुत्रों की औसत आयु आठ वर्ष, पुत्रों और उनके माता पिता को मिलाकर उनकी औसत आयु बाईस वर्ष है, यानी छह पुत्रों की आयु, छह पुत्रों की औसत आयु कितनी दे रखी है आठ वर्ष, तो कुल आयु कितनी हो जाएगी आठ छंग अड़तालीस वर्ष। कुल आयु टोटल, यानी एक की छह, औसत का मतलब क्या है सबको बराबर करना, तो औसत कितनी है आठ है, तो छह की टोटल कितनी हो जाएगी अड़तालीस वर्ष। उनके माता पिता को मिला लिया जाता है, माता पिता मिला लेंगे तो दो लोग और हैं, माता पिता तो दो ही है, स्पेशल कंडीशन हो तो बात अलग है, लेकिन जनरली जो है वो दो ही माता पिता होते हैं सभी के, एक माँ एक पिता। तो आठ लोग टोटल पर्सन कितने हो गए आठ लोग, आठ लोगों की औसत आयु कितनी दे रखी है बाईस वर्ष दे रखी है, तो कुल आयु कितनी हो जाएगी दो अट्ठे सोलह और दो अट्ठे सोलह और एक सत्रह, एक सौ छिहत्तर वर्ष। पूछा क्या गया है यदि पिता उनकी माता से, चलो पहले यहां से ये निकाल लेते हैं। देखिए दो लोगों कितनी आयु बढ़ी, दो लोगों के आने से छह लोगों की थी अड़तालीस और आठ लोगों की हो गई एक सौ छिहत्तर, तो दो लोगों के बढ़ने से कितनी बढ़ गई? एक सौ अट्ठाईस। हमने एक सौ छिहत्तर में से अड़तालीस घटा दिया, एक सौ अट्ठाईस। यानी पिता और माता में की जो टोटल आयु है वो अड़तालीस है। अब कह रहे हैं कि यदि पिता उनकी माता से आठ वर्ष बड़ा हो, यदि माता हमने कितने की मान ली? एक साल की, तो पिता कितने के हो जाएंगे? एक्स प्लस एट साल के हो जाएंगे। माता एक्स, पिता एक्स प्लस एट, इनका योग, क्योंकि ये दो लोग ही तो हैं, इनका योग कितना है? एक सौ अट्ठाईस है। तो यहां से निकाल देंगे two x plus eight, two x plus eight, eight इधर आके माइनस का हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस में से, एक सौ अट्ठाईस में से आठ घटा देंगे तो कितना हो जाएगा? एक सौ बीस बचेगा। तो टू से गया, एक्स बराबर कितना आ गया? साठ। यानी माता कितने साल की हो गई? साठ। और पिता कितने साल के हो गए? क्योंकि आठ साल बड़े हैं तो साठ और जोड़ दिया, अड़सठ साल के। पूछा कौन है? माता की आयु साठ साल। अगर पिता पूछते तो अड़सठ हो जाते। नेक्स्ट, किसी संयुक्त परिवार में दादा दादियों की औसत आयु, यानी दादा दादी कितने पर्सन है? दो लोग, दो पर्सन। औसत आयु कितनी है? सड़सठ। तो कुल कितनी हो जाएगी? एक सौ चौंतीस। माता पिता, ये भी दो लोग पर्सन है, माता पिता की औसत आयु कितनी है? पैंतीस। तो इनकी कुल कितनी आ जाएगी? पैंतीस दूनी सत्तर। और तीन पुत्र पोतियां हैं, तीन पर्सन, इनकी कितनी औसत आयु? छह वर्ष, तो छह तिया अट्ठारह। तो टोटल पर्सन कितने हो गए? तीन और दो पांच और दो सात, टोटल सात पर्सन हो गए। और कुल आयु कितनी हो गई है? आठ चार बारह, हासिल एक सात तीन दस एक ग्यारह और एक बारह और एक दो, सात लोगों में दो सौ बाईस वर्ष। अब पूछा क्या है? संपूर्ण परिवार की औसत आयु दो सौ बाईस को सात लोगों में डिवाइड करना है, एवरेज निकालना है ना संपूर्ण परिवार की औसत आयु। तो दो सौ बाईस जो एज I है कुल परिवार की, सात लोगों में बांट देंगे, कितना हो जाएगा? सात तिया इक्कीस, एक बचा सात इकन सात, भाग नहीं जाएगी, पांच बटे सात, इक्कीस सही पांच बटे सात वर्ष। कौन सा ऑप्शन है? Option B, second option. Generally ये वाले जो क्वेश्चन कर रहे हैं इनका कोई टाइप नहीं है और reasoning में अक्सर ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट, एक पिता अपने पुत्र से कहता है तुम्हारे जन्म के समय मेरी उम्र तुम्हारी वर्तमान उम्र से पांच वर्ष अधिक थी। यदि अब पिता की उम्र उनतालीस वर्ष है तो पुत्र की उम्र पांच वर्ष पहले कितनी थी? ये जो ऑप्शन दे रखे हैं ये पांच वर्ष पहले के दे रखे हैं, इनको ऑप्शन से बना लेते हैं। तो वर्तमान में कितना हो जाएगा? ये बाईस साल का हो जाएगा, ये बीस साल का हो जाएगा और ये सत्रह साल का हो जाएगा। ये वर्तमान आयु हो गई। पिता क्या कह रहा है फिर से देखते हैं, तुम्हारे जन्म के समय मेरी उम्र तुम्हारी वर्तमान उम्र से पांच वर्ष अधिक थी, तुम्हारी वर्तमान उम्र से पांच वर्ष अधिक थी। तो हमने ये जो लिख रखी है क्या लिख रखी है?
ये क्या लिख रखी है, वर्तमान उम्र लिख रखी है, क्योंकि सवाल में जो ऑप्शन में दे रखा है पांच वर्ष पहले की दे रखी है, तो हमने वर्तमान लिख दी। वर्तमान उम्र से पांच वर्ष अधिक, अगर हम इनमें सब में पांच पांच ऐड कर दें तो बाईस और पांच कितना हो गया सत्ताईस, और बीस और पांच कितना हो गया पच्चीस, और सत्रह और पांच कितना हो गया बाईस। यानी तुम्हारे जन्म के समय इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग मेरी एज ये रही होगी। अब देख लेते हैं क्या कहता है। यदि अब पिता उनतालीस वर्ष का है, तो अब एक बार सुनिए, प्रेजेंट एज ये है, पिता उनतालीस साल का है, तो अब जो पिता की उम्र रही होगी इसमें हम प्रेजेंट एज को जोड़ दें तो हमें थर्टी नाइन मिल जाना चाहिए। प्रेजेंट एज को जोड़ो, प्रेजेंट एज कितनी दिखाई दे रही है, अब देखिए इसमें जोड़ो आप बाईस, सात और दो नौ, दो और दो चार, फोर्टी नाइन आ गया। इसमें जोड़ दो बीस, कितना आ गया पैंतालीस आ गया। इसमें जोड़ दो सत्रह, कितना आ गया सात और दो नौ, दो और एक तीन। प्रेजेंट एज कितना है पिता की थर्टी नाइन। अगर प्रेजेंट एज कह देता फोर्टी फाइव तो ये वाला, अगर प्रेजेंट एज कह देता फोर्टी नाइन तो ये वाला ऑप्शन हो जाता। यानी कंडीशन बन गई, उत्तर क्या आ जाएगा। अभी अगर सवाल पूछा जाता कि पुत्र की वर्तमान आयु कितनी है तो सत्रह, अब पूछा क्या गया पुत्र की उम्र पांच साल पहले कितनी थी, तो अभी वर्तमान में सत्रह है, पांच साल पहले कितनी रही होगी बारह वर्ष रही होगी। तो इस तरीके से ये वाले क्वेश्चन सिंपल लॉजिक, ना कोई एक्स मानने की जरूरत है ना कुछ करने की, सिंपल इस तरीके से बना लेंगे। चलिए, मेरी माता की उम्र मेरी उम्र की दो गुनी है, यदि वह मेरे भाई से बीस वर्ष बड़ी है। जब मैं पैदा हुआ था तब मेरा भाई पांच वर्ष का था, यानी मैं और मेरा भाई और कौन है मेरी माता, तीन लोग हैं इस सवाल में। जब मैं पैदा हुआ तो मेरी आयु ये रही, मेरा भाई कितने साल का था पांच साल का था। मेरी बहन मेरी माता से चौबीस साल छोटी है, तब मेरी बहन मुझसे कितनी बड़ी है छोटी, जो पूछा गया है। मेरी माता की उम्र मेरी उम्र की दो गुनी है, मेरी उम्र कितनी है एक्स, तो मेरी माता की उम्र कितनी हो गई टू एक्स। मेरे भाई से बीस वर्ष बड़ी है, यानी माता जो है वो भाई से वो कितनी बड़ी है बीस वर्ष बड़ी। ये तो टू एक्स माइनस एक्स ये इक्वेशन हो गई, टू एक्स माइनस एक्स माइनस के फाइव इज इक्वल टू ट्वेंटी. दो एक्स में से एक एक्स गया एक्स, और ये माइनस का पांच इधर आके प्लस का हो जाएगा, तो एक्स का मान कितना आ गया पच्चीस। मैं कितने साल का हूं पच्चीस साल का। मेरी मां कितने साल की है पच्चीस दूनी पचास साल की। मेरा भाई कितने साल का है पच्चीस और पांच तीस साल का। लेकिन ये नहीं पूछा है, पूछा क्या गया है कौन, मेरी बहन मेरी माता से 24 वर्ष छोटी है, मेरी माता 50 साल की है, तो 24 वर्ष छोटी होने का मतलब क्या है, मेरी बहन कितने साल की हो गई, 26 साल की। सिस्टर कितने साल की हो गई, 26 साल की हो गई। तो पूछा क्या गया है, मेरी बहन मुझसे, मैं 25 साल का, मेरी बहन 26 साल की, तो मेरी बहन मुझसे कितने साल बड़ी है, छोटी है, एक वर्ष बड़ी है। ऑप्शन सी वाला, एक वर्ष बड़ी। सिंपल क्वेश्चन। आयु वाला चैप्टर सबसे इजी चैप्टर है, बहुत बड़े सवाल नहीं होते, कोई फार्मूले के सवाल नहीं होते, जैसे क्या है वैसे बना दो। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी व्यक्ति से उसकी आयु बताने को कहा गया, उसका उत्तर था तीन वर्ष के बाद की मेरी आयु लीजिए। अभी की आयु हमने कितनी ले ली उसकी, एक्स, अभी की आयु प्रेजेंट आयु एक्स हो गई, तो तीन वर्ष बाद की आयु कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस तीन। क्या कह रहा है, तीन वर्ष के बाद की मेरी आयु लीजिए, ले ली, उसे तीन से गुणा कीजिए, उसे तीन से गुणा कर दिया। गुणनफल में तीन वर्ष पहले की आयु के तीन गुने को घटाइए, यानी गुणनफल में तीन वर्ष पहले की आयु, अभी की आयु एक्स है तो तीन वर्ष पहले की आयु कितनी हो जाएगी, एक्स माइनस तीन। इस गुणनफल में तीन वर्ष पहले की आयु के तीन गुने को, तीन गुने को घटाइए, घटा दी, और फिर आपको उत्तर प्राप्त हो जाएगा कि मेरी वर्तमान आयु क्या है। ये घटाने के लिए कह रहा है तो घटा देते हैं। ये कितना हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस तीन तिया नौ माइनस के थ्री एक्स, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तीन तिया नौ। ये प्लस के थ्री एक्स है, माइनस का थ्री एक्स हो गया, और नौ नौ कितना बचा, अट्ठारह। ये कह रहे हैं कि इस सम, इसमें से ये घटाएंगे तो आपको उत्तर प्राप्त जो होगा वो क्या होगा, मेरी वर्तमान आयु आपको पता चल जाएगी, मैं कितने साल का हूं अभी, अट्ठारह वर्ष का हूं। सिंपल क्वेश्चन था, लॉजिकल क्वेश्चन था, एग्जाम में पूछा गया प्रश्न था। तो इस तरीके से ही टोटल हमारा जो आयु वाला चैप्टर था, इसमें टोटल 66 क्वेश्चन थे। एक एक करके हमने सारे क्वेश्चन देख लिए हैं। आप इनको प्रैक्टिस के रूप में एक एक करके सारी वीडियो आप देख सकते हैं, लेकिन क्रम से देखिए तो आपको और अच्छा लगेगा। चलिए आज आपसे विदा लेते हैं, कल मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। धन्यवाद।